Hello and good morning everyone. आज के इस लेक्चर में हम बेसिक क्वांटम मैकेनिक्स की एक प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे जो कि एक स्टूडेंट्स के द्वारा पूछी गई है और प्रॉब्लम है अपने पास अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। और अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के ऊपर अपना ये सेकंड लेक्चर है। इससे पहले वाले लेक्चर्स के अंदर हमने टू ऑपरेटर्स के बीच में जो जनरल अनसर्टेनिटी रिलेशन है वो हमने निकाल लिया था। इस लेक्चर में हम उस अनसर्टेनिटी रिलेशन की हेल्प से किन्हीं भी दो क्वांटिटी के बीच में जो अनसर्टेनिटी है वो निकालेंगे। जैसे हम एक बार पोजिशन और मोमेंटम के बीच में अनसर्टेनिटी निकालेंगे, उसके बाद जो एनर्जी है और टाइम के बीच में निकालेंगे। तो ऐसी कोई भी दो क्वांटिटी हम लेंगे और उन दो क्वांटिटी के बीच में हम अनसर्टेनिटी निकालेंगे with the help of general uncertainty relation, ठीक है। और साथ ही इसका जो एक्सपेरिमेंटल प्रूफ है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली आज के लेक्चर में ये सब होने वाला है। उसके बाद इसकी कुछ एप्लीकेशन रहेंगी। एप्लीकेशन बेसिकली अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की अपने पास तीन एप्लीकेशन है। पहली जो एप्लीकेशन है वो ground state of harmonic oscillator है, ठीक है, वन डायमेंशन हार्मोनिक ऑसिलेटर। उसके बाद हाइड्रोजन एटम है, ground state of hydrogen atom, और उसके बाद इलेक्ट्रॉन की न्यूक्लियस के अंदर एग्जिस्टेंस क्यों नहीं होती, ये एप्लीकेशन है, ठीक है। इसकी एप्लीकेशन के ऊपर हम अलग से एक लेक्चर डालेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो जनरल अनसर्टेनिटी रिलेशन हमने लास्ट टाइम निकाला था, ठीक है, वो ये था। और जो फर्स्ट पार्ट का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। फर्स्ट पार्ट के बगैर आपको ये सेकंड पार्ट समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो लास्ट टाइम हमने जो जनरल, जनरल अनसर्टेनिटी रिलेशन निकाला था दो ऑपरेटर्स के बीच में, वो ये वाला था, del A dot del B greater than equal to A और बी, ए और बी Operator का कम्यूटेशन रिलेशन, उसके बाद उसकी एक्सपेक्टेशन वैल्यू, और फिर उसके बाद हमने उसका मोड कर रखा है, ठीक है, डिवाइड बाय टू। तो अब किन्हीं भी दो क्वांटिटी के बीच में अगर मैं यहाँ पे अनसर्टेनिटी निकालना चाहूँ तो मैं क्या करूँगा, ये जो मेरे पास Operator ए है और Operator बी है, इनकी जगह कुछ मान लूँगा। जैसे मैं पोजीशन और मोमेंटम के बीच में निकालना चाहूँ तो मैंने Operator ए की जगह क्या मान लिया, एक्स Operator मान लिया, ठीक है, एक्स कैप मान लिया। एक्स क्या है यहाँ पे पोजीशन को रिप्रेजेंट करता है, और Operator बी की जगह हमने पी एक्स कैप यहाँ पे मान लिया। अब नेक्स्ट अपना टास्क ये है कि इन दोनों को उठा के जो इक्वेशन नंबर फर्स्ट है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट के अंदर पुट कर देंगे। तो <clears throat> डेल ए की जगह हमने क्या लिख-, लिखा है, डेल एक्स लिखा, डेल बी की जगह हमने क्या लिखा, डेल पी एक्स लिखा, ठीक है। उसके बाद ये जो अंदर कम्यूटेशन रिलेशन था ए और बी का, यहाँ पे भी हमने ए की जगह एक्स रख दिया और बी की जगह डेल पी एक्स रख दिया, ठीक है। बाकी की सारी टर्म हमने यहाँ पे एज इट इज रखी। अब इसको आगे सोल्व करवाने से पहले मैं थोड़ा सा एक पॉइंट और डिस्कस कर लेता हूँ। अगर मेरे पास कोई भी एक कम्यूटेशन रिलेशन है, सपोज दैट मैं ये एक्स और पी एक्स का ही मान लेता हूँ, ठीक है, इन दोनों का कम्यूटेशन रिलेशन अगर मैं सोल्व करता हूं और मान लो सोल्व करने के बाद मेरे पास ये दोनों जीरो के इक्वल आ जाते हैं, ठीक है, मान लिया, वैसे तो ये जीरो के इक्वल नहीं होता, पर मान लिया ये जीरो के इक्वल आ गया, तो इसका मतलब क्या है, जीरो के इक्वल आने का मतलब, अगर ये जीरो के इक्वल आता है तो इसका मतलब ये है कि ये दोनों क्वांटिटी को मैं एक साथ साइमल्टेनियसली हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ मेजर कर सकता हूं, ठीक है। इन दोनों क्वांटिटी को एक साथ मेजर करने में जो अनसर्टेनिटी आएगी वो कितना आएगी, जीरो आएगी। अब अनसर्टेनिटी जीरो आने का मतलब क्या है कि ये दोनों क्वांटिटी एक साथ साइमल्टेनियसली मेजर की जा सकती हैं, ठीक है।
उसके बाद अगर मान लिया ये जीरो के इक्वल नहीं आता, यहाँ पे क्या आता है, आयोटा एच कट आता है। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं इन दोनों क्वांटिटी को एक साथ साइमल्टेनियसली मेजर करने की कोशिश करता हूँ तो इनके बीच में कितनी अनसर्टेनिटी आई है, आयोटा एच कट अनसर्टेनिटी आई है। मतलब मैं इन दोनों क्वांटिटी को साइमल्टेनियसली मेजर नहीं कर सकता, ठीक है। तो उसके बाद इसको आगे सोल्व करते हैं। तो ये जो डेल एक्स और पी एक्स का जो कम्यूटेशन रिलेशन है ये हम पहले काफ़ी टाइम सोल्व कर चुके हैं, तो इसका डायरेक्ट रिजल्ट हम यहाँ पे यूज करते हैं। तो इसका जो कम्यूटेशन रिलेशन है वो कितना आएगा, आयोटा एच कट आएगा, ठीक है। उसके बाद ये जो आयोटा का मोड होता है, आयोटा का जो हाँ, मोड लूंगा तो इसकी वैल्यू कितना होगी अपने पास, वन हो जाएगी। आयोटा वाली टर्म की वैल्यू कितना हो जाएगी, वन हो जाएगी। और del x dot del P x अपने पास किसके इक्वल आ जाएगा, H H cut by two के इक्वल आ जाएगा, ठीक है, sorry greater than equal to आ जाएगा। तो ये अपने पास क्या आ गया, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल आ गया। किसके बीच में निकाला है हमने, पोजीशन और मोमेंटम के बीच में। अब ये अपने को फिजिकली क्या बताता है, फिजिकली अपने को बताता है जो पोजीशन और मोमेंटम है इसको मैं साइमल्टेनियसली मेजर नहीं कर सकता हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, ठीक है। तो so we can not measure position and momentum simultaneously exactly, ठीक है। उसके बाद सेकंड केस में हम क्या लेंगे, अपने पास ये जो जनरल रिलेशन है, इस जनरल रिलेशन में फिर से हम क्या करेंगे, ये जो ए Operator है, ए Operator की जगह मैं क्या मान लेता हूँ, टी मान लेता हूँ। और उसके बाद ये जो बी Operator है, बी Operator की हमने जगह हमने क्या मान लिया, ई मान लिया, ठीक है। तो अब ये दोनों वैल्यू फिर से मैं इस जो अपने पास मास्टर इक्वेशन है, इस मास्टर इक्वेशन के अंदर पुट करेंगे और पुट करने के बाद इसको फिर से सोल्व करेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में हमने यही किया है, ये जो आ, ए Operator की जगह हमने टी पुट कर दिया और बी Operator की जगह हमने ई पुट कर दिया, ठीक है। पुट करने के बाद अपने पास ये वाली इक्वेशन आ जाएगी। अब नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया है, ये जो आयोटा एच कट है, इस आयोटा एच कट, हाँ अब एक बात और यहाँ पे रहती है, हमने यहाँ पे बी Operator की जगह क्या माना है, ई माना है, और ई क्या है यहाँ पे एनर्जी है, और एनर्जी का जो Operator होता है अपने पास वो क्या होता है, iota H cut curly over curly T, ठीक है। अब एनर्जी के Operator के ऊपर भी हमने ऑलरेडी लेक्चर अपलोड कर रखा है, अगर आप वो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या किया है, पहले तो अपने पास यहाँ पे ई था और ई की जगह हमने फिर उसका ई का जो Operator है वो हमने यहाँ पे पुट कर दिया। पुट करने के बाद अपने पास ये वैल्यू आएगी, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया, ये जो आयोटा एच कट है, इस आयोटा एच कट को हमने बाहर निकाल लिया, ये टी यहाँ पे एज, एज it is और कर लिया और कर ली टी यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में अपना टास्क क्या है कि ये जो कम्यूटेशन रिलेशन है इसको अपने को सोल्व करना है। तो इस टाइप के कम्यूटेशन रिलेशन हमने पहले सोल्व किए हैं, जैसे हमने सोल्व किया था एक्स और कर लिया और कर ली एक्स का कम्यूटेशन रिलेशन सोल्व किया था, तो वो रिलेशन क्या आता था अपने पास माइनस वन आता था। बिल्कुल सिमिलर अपने पास ये है, तो इसका कम्यूटेशन रिलेशन भी अपने को कितना मिलेगा, माइनस वन मिल जाएगा। तो इसका कम्यूटेशन रिलेशन हमने माइनस वन यहाँ पे रख दिया, ठीक है। फिर से आयोटा का जो मोड है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। फिर से अपने को क्या मिलेगा, del E dot del T greater than equal to H by two pi मिलेगा, ठीक है। ये अपने पास था सेकंड केस। अब बात कर लेते हैं हम थर्ड केस की।
थर्ड केस हम पता करते हैं एंगुलर मोमेंटम के साथ। तो थर्ड केस में हमने क्या लिया, ये जो ए Operator है इसको फाई मान लिया और जो बी Operator है इसको हमने क्या मान लिया, एल जेड मान लिया, एंगुलर मोमेंटम Operator, ठीक है। और एंगुलर मोमेंटम Operator की वैल्यू भी हमने ऑलरेडी पहले निकाल रखी है, वो कितना आती है अपने पास, माइनस आइटा एच कट कर लिया और कर ली फाई, ये वैल्यू हमने निकाल रखी है। तो ये दोनों वैल्यू उठा के मैं मास्टर इक्वेशन के अंदर से फिर से पुट करूंगा। पुट करने के बाद अपने पास ये वाली इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। और फिर से यहाँ पे क्या करता हूँ, ये जो आयटा एच कट है इस आयटा एच कट को मैं बाहर निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो आयटा एच कट को माइनस आयटा एच कट को हमने बाहर निकाल लिया, फाई एज it is कर लिया और कर ली फाई एज it is. ये फिर से किस टाइप का कम्यूटेशन रिलेशन बन रहा है अपने पास, इस टाइप का बन रहा है। तो फिर से इस कम्यूटेशन रिलेशन की जो वैल्यू है वो कितना मिल जाएगी अपने को, इसकी वैल्यू मिल जाएगी यहाँ से फिर से माइनस वन मिल जाएगी, ठीक है। और माइनस माइनस क्या हो जाएगा अपने पास, प्लस हो जाएगा। आयटा का मोड फिर से अपने पास क्या आएगा, वन आएगा। तो अपने को जो अनसर्टेनिटी मिलेगी वो क्या मिल जाएगी, del phi dot del L Z greater than equal to H cut by two. उसके बाद हम एक केस के ऊपर और बात कर लेते हैं, ठीक है, केस फोर। तो केस फोर में हमने क्या लिया, ये हमने लिखा केस फोर। केस फोर में हमने मान लिया कि अपने पास जो ए और बी Operator हैं, अब तक ये जो ए Operator और बी Operator है, इस केस में हमने मान लिया ये दोनों एक दूसरे के साथ कम्यूट करते हैं, ठीक है। कम्यूट करते हैं, इसका मतलब क्या है, इन दोनों का जो कम्यूटेशन रिलेशन है वो कितना आता है, जीरो आता है। अब अगर दोनों का कम्यूटेशन रिलेशन जीरो आता है तो इसका मतलब क्या है कि इन दोनों क्वांटिटी को या इन दोनों Operator को एक साथ मेजर करने में जो अनसर्टेनिटी आएगी वो कितना आएगी, जीरो आएगी। अब अनसर्टेनिटी जीरो आएगी, इसका मतलब क्या है कि मैं इन दोनों क्वांटिटी को एक साथ साइमल्टेनियसली मेजर कर सकता हूं हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं del A cap dot del B cap equal to zero, ठीक है। और इसके लिए हम क्या लिख सकते हैं, इसके लिए हम यही कि हम दोनों क्वांटिटी को साइमल्टेनियसली मेजर कर सकते हैं। अब हम इसी चीज़ को एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। सपोज that अपने पास एक कम्यूटेशन रिलेशन है, मान लिया अल्फा और बीटा का को, कोई कम्यूटेशन रिलेशन, ये अल्फा कोई Operator है, ये बीटा Operator है, इसका कम्यूटेशन रिलेशन कितना है, जीरो है। अब इसका ओपन करता हूँ तो ओपन करूंगा तो क्या जाएगा अपने पास, ये आ जाएगा alpha beta minus beta alpha, ठीक है। और ये मैंने बोथ साइड साई ऑपरेट कर दिया तो ये आ गया अपने पास, तो बोथ साइड साई ऑपरेट किया। अब इस साई को इंडिविजुअली इन दोनों के ऊपर ऑपरेट करता हूँ तो ये आ जाएगा psi, sorry alpha beta psi, ठीक है, और minus beta alpha psi equal to zero. ये वाली टर्म को उठा के इक्वल टू के साइड से उस तरह लेके जाता हूँ तो ये आ जाएगा alpha beta psi equal to beta alpha psi, ठीक है। इस टाइप से मैंने इनको लिख दिया। अब अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड में देखूं तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, पहले इस टर्म के साई के ऊपर बीटा ऑपरेट हो रहा है और राइट हैंड साइड में साई के ऊपर पहले अल्फा ऑपरेट हो रहा है, और ये दोनों Operator अलग-अलग ऑपरेट हो रहे हैं पहले, और फिर भी ये दोनों क्वांटिटी क्या है, एक दूसरे के इक्वल हैं।
अब दोनों आ, पहले बीटा ऑपरेट हुआ साई के ऊपर, फिर अल्फा ऑपरेट हुआ, अब फिर भी ये टर्म इक्वल आ रही है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये अल्फा और बीटा जब साई के ऊपर ऑपरेट हो रहे हैं तो ये इस स्टेट को चेंज नहीं कर रहे। अब ये स्टेट को चेंज कब नहीं करेंगे? जब इन दोनों Operator की कॉमन आइगन स्टेट होगी ना, तब ये इस Operator को चेंज नहीं करेंगे। या फिर मैं ये बोल सकता हूँ जो बीटा Operator और अल्फा Operator है, इन दोनों की कॉमन आइगन स्टेट कौन है? साई है, इसलिए ये दोनों एक दूसरे के इक्वल आ रहे हैं। ठीक है, तो ये था अपने पास केस फोर। अब इसके थोड़ा सा जो एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन है या एक्सपेरिमेंटल प्रूफ है उसके ऊपर भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो इसके एक्सपेरिमेंटल प्रूफ पे हमने क्या मान लिया कि अपने पास ये कोई एक पार्टिकल है, हाँ थोड़ा नीचे मान लेते हैं, ये अपने पास क्या है, कोई एक पार्टिकल और ये पार्टिकल इस डायरेक्शन के अंदर जा रहा है। तो इस पार्टिकल को देखने के लिए हमने इस पार्टिकल के ऊपर से क्या किया, लाइट डाली। सपोज that ये पार्टिकल यहाँ पे था, तब हमने इस पार्टिकल के ऊपर यहाँ से लाइट डाली, ठीक है। अब लाइट आएगी, इस पार्टिकल से टकराएगी और टकराने के बाद इधर अपनी आँखों की तरफ या जो डिटेक्टर है उसकी तरफ जाएगी। अगर हम इसको देख रहे हैं तो अपनी आँखों के रेटिना, रेटिना के ऊपर ये लाइट जाएगी, ठीक है। तो अब जैसे ही ये लाइट आके इस पार्टिकल से टकराएगी, टकरा के ये लाइट आँखों तक जाने में कुछ ना कुछ टाइम लेगी, ठीक है। एक बार फिर से बोलता हूं, ये लाइट आई, इस पार्टिकल के ऊपर टकराई और टकरा के ये लाइट अपनी आँखों तक जाएगी, ठीक है। तो अपनी आँख तक जाने में ये लाइट कुछ ना कुछ टाइम लेगी, ठीक है। और उस टाइम के अंदर ये जो पार्टिकल है वो अपनी कुछ पोजीशन को चेंज करेगा। सपोज that ये लाइट टकरा के यहाँ से अपनी आँखों तक गई, ठीक है, उसमें डेल्टा टी टाइम लगा और उस डेल्टा टी टाइम के अंदर ये पार्टिकल भी तो अपनी पोजीशन चेंज करेगा, ठीक है। तो उस डेल्टा टी टाइम में इस पार्टिकल ने अपनी पोजीशन कहाँ इतनी चेंज कर ली, तो ये क्या आ गई, उसकी पोजीशन के अंदर अनसर्टेनिटी आ जाएगी। इस टाइप से हम इस, अ, अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का जो एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन है वो हम दे सकते हैं। तो ये था अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। हमने कुछ क्वांटिटीज के बीच में जो अनसर्टेनिटी है वो अनसर्टेनिटी निकाली, किसकी हेल्प से, जनरल अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की हेल्प से। इससे आ, हाँ, इससे आगे आने वाले लेक्चर्स के अंदर जो अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की हमने जो बेसिक थ्री एप्लीकेशन, तीन एप्लीकेशन देखी है, इन तीनों एप्लीकेशन के ऊपर बात करेंगे। Thank you.